हेलो एवरीवन, गर्मी हो या सर्दी, मीठा खाने का मन तो कर ही जाता है। तो ये जो Laddu है वो आपका मुंह तो मीठा करेगा ही, पर साथ ही साथ सेहत का वरदान भी है। स्वाद और सेहत से भरपूर, मक्खन की तरह मुंह में घुल जाने वाले गर्मियों के ये सबसे ताकतवर और हेल्दी Laddu आज मैं लेकर आई हूँ, जिसे बनाकर खाओगे तो आपको थकान, कमजोरी बिल्कुल महसूस नहीं रहेगी और एनर्जी से भरपूर रहोगे। बच्चों से लेकर बड़ों तक सबके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये Laddu बनाने के लिए सारी चीज़ें मैंने वो डाली है जो शरीर के लिए ठंडी होती है, तो ये गर्मियों में भी आपको ठंडक देगा। आप ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, घर में सबको बहुत ही पसंद आएगी। स्वागत है फ्रेंड्स आपका मेरी चैनल Kitchenz And Me में। तो चलो शुरू करते हैं। हेल्दी Laddu बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे 2 कप गेहूं का आटा। ये नॉर्मल आटा है जिससे हम रोटी बनाते हैं, और उसी के साथ लेंगे 1 कप सूजी। सूजी आप बारीक या तो मोटी वाली कोई भी ले सकते हैं। अभी इसमें ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून घी। अच्छी तरह से रब करते हुए इसे मिक्स करें ताकि घी है वो आटे में और सूजी में अच्छे से मिल जाए। तो यहाँ पे घी अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप दूध। यहाँ पे दूध को मैंने गर्म करके ठंडा कर लिया है और उसके ऊपर जो मलाई होती है ऐसा वाला दूध ही लेना है। अगर आपके पास पहले से मलाई रहेगी तो आप 1/4 कप मलाई अलग से भी डाल सकते हैं, नहीं है तो आप इस तरह से थोड़ा मलाई वाला दूध ऐड करें। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हम इसका आटा गूंद लेंगे। हमें सेमी सॉफ्ट डो बना के तैयार करना है। जैसे हम चपाती का गूंदते हैं सेम वैसे ही ये बनाना है। तो यहाँ पे डो बन के रेडी हो गया है। हमें इसे बिल्कुल भी रेस्ट नहीं देना है क्योंकि हमने उसमें सूजी डाली है तो वो भीग जाएगी और Laddu का टेक्सचर अच्छा नहीं मिलेगा, इसीलिए बिल्कुल भी रेस्ट ना दे। और अभी उसमें से एक लेमन साइज़ का गोला ले लेंगे, हाथों से इसे चपटा कर देंगे और एक छोटी पर थोड़ी थिक पूरी बेल लेंगे। अगर बेलने के टाइम पे ये आटा चिपक रहा है तो आप हाथों को घी से ग्रीस कर सकते हो। हमें यहाँ पे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो हमने यहाँ पे ये पूरी को बेल लिया है और उसकी थिकनेस इतनी रखनी है, मतलब कि मीडियम थिकनेस रहेगी। तो अब ये अच्छे से फ्राई हो जाए इसके लिए नाइफ़ की हेल्प से थोड़ा सा कट कर लेंगे। इस तरह से कट करने से पूरी अंदर तक अच्छे से फ्राई होगी और बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहेगी, अच्छे से उसकी कुकिंग होगी। अगर आप पूरी बेलना नहीं चाहते हो तो इस तरह से मुठिया भी बना सकते हो। तो इसी तरह से हमें सारी पूरियाँ बना लेनी है। तो ये काम मैंने कर लिया है। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए आप देसी घी या तो ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे तेल का यूज़ किया है और जितनी पूरियाँ मैंने बनाई है उसकी मैंने बेचिस में फ्राई किया है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। आप एक के ऊपर एक पूरी डालोगे फिर भी वो चिपकेगी नहीं। जब भी आप फ्राई करते जाओगे वो अलग होती जाएगी और अच्छे से फ्राई होगी। मैंने यहाँ पे 3-3 पूरी के बेचिस में फ्राई किया है।
तो यहाँ पे पूरी को फ्राई करने में मुझे 5 से 7 मिनट लगी है। अब इसका कलर भी गोल्डन आ गया है और क्रिस्पी भी हो गई है, मतलब कि ये अच्छे से फ्राई हो गई है। तो अब उसे निकाल लेना है। तो हमें इसी तरह से दूसरा बैच भी फ्राई करना है। तो कितनी ज़्यादा खस्ता फ्राई हुई है आप देख सकते हो। तो यहाँ पे सारी पूरियाँ फ्राई हो गई है। अब उसे ठंडा होने के लिए साइड पर रख देंगे। 15 से 20 मिनट हो गई है, पूरी एकदम ठंडी हो गई है। तो अब हमें उसे तोड़ लेना है और इसके छोटे छोटे पीसेस करने हैं। अच्छे से पीसेस हो जाने के बाद हमें इसे पीसना है। तो अब हम इसे पीस लेंगे। जैसे हम इसे पीसेंगे ना तो इसमें से बहुत ही अच्छा दरदरा दानेदार टेक्सचर आ जाएगा, जिससे आज का Laddu है वो बहुत ही दानेदार और Tasty बनेंगे। तो अब इसके बीच में थोड़ी जगह बना लेंगे। अब एक पैन लेंगे, गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और उसमें ऐड करूंगी आधा कप से थोड़ा कम घी। घी हल्का गर्म हो जाए तो उसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे मैं काजू, बादाम और पिस्ता को बारीक कट करके ले रही हूँ। उसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का फ्राई करेंगे, ज़्यादा फ्राई ना करें नहीं तो टेस्ट बिगड़ जाएगा। 1 से 2 मिनट हो गई है, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अब मैंने एक जो चीज़ है वो स्पेशली ऐड की है, वो है काली किशमिश। काली किशमिश है वो काफ़ी ठंडी होती है, इसकी तासीर भी ठंडी होती है, तो गर्मी में इसका इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। और ये सारे ड्राई फ्रूट्स जब भी आप घी में भुनोगे तो Laddu का टेस्ट एनहांस हो जाएगा, तो घी भी इस्तेमाल हो जाएगा और उसी में ही हमने ड्राई फ्रूट्स भी फ्राई कर लिया है। गैस की फ्लेम को बंद ही रखेंगे क्योंकि काली किशमिश है वो जल्दी से फ्राई होके फूलने लगती है। अब ये सारे ड्राई फ्रूट्स को हमें Laddu के मिश्रण में डाल देना है। थोड़ा चम्मच से उसको मिक्स कर लेंगे ताकि वो जल्दी से ठंडा हो जाए। अभी डालेंगे खसखस, ज़्यादा ऐड ना करें। अभी यहाँ पे मैं ऐड करूँगी सौंफ का पाउडर। गर्मी में हम अक्सर सौंफ और मिश्री का शरबत पीते हैं, तो सौंफ का पाउडर भी ज़रूर डालें। आपको पसंद है तो आप इलायची का पाउडर भी उसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और मीठेपन के लिए हम ऐड करेंगे खड़ी शक्कर यानी कि मिश्री। मिश्री काफ़ी ठंडी होती है, इसलिए हम गर्मी में इसका इस्तेमाल अक्सर करते हैं, क्योंकि आज हम शक्कर नहीं मिश्री का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि Laddu हमारे काफ़ी ज़्यादा सेहतमंद और फ़ायदेमंद बने। तो यहाँ पे हमने मिश्री को पीस लिया है और फाइन पाउडर बना लिया है। तो मैंने 1 कप मिश्री का पाउडर लिया है, इसे Laddu में डाल देंगे। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें ज़्यादा मिश्री का पाउडर डाल सकते हैं। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप इसे हाथों से ही मिलाएं तो सारे Laddu में मीठापन एकदम बराबर आएगा। अब हमें इसमें से Laddu बनाना है। अगर आपको चूरमे की तरह खाना है तो हर रोज़ 2 से 3 टेबलस्पून ऐसे ही खा सकते हो, पर मैं यहाँ पे Laddu बना रही हूँ।
जिस भी साइज़ में छोटे बड़े Laddu बनाना चाहते हो ऐसे बना सकते हो। खुशबू भी इतना बढ़िया आ रही है कि घर के लोग आगे से आके Laddu मांगेंगे। तो ये लीजिए हमारे बेहतरीन शक्तिवर्धक Summer Special Laddu बनके तैयार है, जिसको बनाना सिर्फ बनता ही नहीं दौड़ता है। ज़रूर बनाइएगा, बच्चों से लेकर बड़ों तक मांग मांग के खाएंगे, इतना बढ़िया स्वाद है इसका। और ये देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ इसका अंदर का टेक्सचर। गर्मी हो या सर्दी, मीठा खाने का मन तो करता ही है, तो गर्मी में ये Laddu देंगे शरीर को ठंडक और एनर्जी, इम्यूनिटी भी बढ़ाएंगे। एक खाएंगे तो दूसरा उठा के बगैर रह नहीं पाओगे। ज़रूर बना के रखिए एयरटाइट कंटेनर में, एक वीक तक ये ख़राब नहीं होता। तो आपको मेरा ये Laddu का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। मिलती हूँ फिर एक नई आसान और हेल्दी रेसिपी के साथ। Till then take care, bye bye.